बारिश के पानी की स्टोरेज बारिश के पानी की स्टोरेज बारिश के पानी को जमा करने और जगीरा करने का एक अमल है जो च्छतों, पारकों, सड़कों, खुले मैदानों वगेरे से बहता है इस तक्झिक को किसी खास जरीے से जखिरा करने या चमा करने के आमल को बारिश के पानी की कड़ाई कहा जाता है ये बहतावा पानी या तो जखेरा किया जा सकता है या जमीनी पानी में शामिल किया जा सकता है बारिश के पानी की स्टोरेज का नजाम मुख्तलिफ अजिजा पर मुश्तमिल होता है जिसे स्टोरेज, टेंक या मुख्तलिफ रिचार्ज धांचे बारिश के बाद इस पानी को पैदावारी मकासित के लिए जमा करने की अमल को बारिश के पानी की स्टोरेज कहा जाता है दूसरे लफजों में बारिश के पाने की स्टोरेज आपके च्छत पर किरने वाले बारिश के पाने को आग तरीके से जमा करने और इस्तमाल करने का अमल है पाने की गिल्लत दुनिया भर में एक मसला बनती जा रही है उसके वज़े जमीन के पानी के सतह का मुसलसल नीचे जाना है बारिश की पानी स्टोरेज की जरूरत आज खालिस पानी की कमी तश्वीस का बास बन गई है बारिश का पानी जाय हो जाता है अगर उसे जमा किया जाए तो पानी का बहरान किसी हद तक हल हो सकता है ये एक अच्छा आप्शन है बारिश का पानी जमा करने के लिए मौजू जगा आम तोर पर बारिश के पानी की स्टोरेज कहीं भी की जा सकती है इस तरह बारिश के पानी की स्टोरेज मुक्तलिफ जगहों के लिए बिलकुल मौजू है कम जमीनी पानी वाली साइटे आलूदा जमीनी पानी वाली साइटे पहाडी पानी साइट खुश्क साली या सहलाब से मुदासिरा मकामाद आलूदा पानी वाली साइट कम आबादी कसाफत साइट आला मादनियाद और नमकीन पानी वाली साइट बारिश के पानी की स्टोरेज की टेक्नलोजी की बहुत से बरारास्त और बिलवास्ता फवायत हैं जिनकी तफसीर जेल में दी गई है जमीनी पानी सरकारी पानी की फरहमे पर इन हिसार कम हो जाएगा जहाँ पानी के जराय नहीं है वहाँ जर्ई काम भी मुम्किन हो सकता है आला मैयार और खालिस पानी दस्तियाब होगा सेलाब के रफ़तार को कंट्रोल करने से मिट्टी का कटाव कम हो जाएगा गिरने वाले जेरे जमीन पानी की सतह को उपर लाया जा सकता है ये पानी के जरीए काम करता है गुनजान आबादी वाले इलाकों में पानी की कमी को कम करने में मदद करता है बारिश के पानी को जखीरा करने के लिए दरज़ेल अकदामात किये जा सकते हैं निक्दाबाद के जरीए जमीन के अंदर पानी की किर्दी वी सतह को उपर लाया जा सकता है बराहे रास्त जेरे जमीन बारिश के पानी को एक किर्दी के जरीए बराहे रास्त जमीनी पानी की फराहमी के लिए इस्तामाल किया जा सकता है गड़े बनाकर रिचार्ज करना बड़े एधारों की केमपस में हदूत के साथ साथ बड़े नालियां तामिर करके पानी को जमीनी रामते के लिए इस्तामाल किया जा सकता है कुवव और टीवलों में पानी डालना बारिश का पानी घरों के छटों से घर के गरीब या किसी भी कुवे तक पाइब किया जा सकता है ये पानी जमीन के नीचे जीर जमीन पानी की सतह को बलंद करता है टैंक में जखीरा जमीनी पानी के जखायर को रिचार्ज करने के इलावा बारिश का पानी टैंक में जखीरा किया जा सकता है ताके हमारी रोज मर्रा की ज़रूरियात को पूरा किया जा सके लहाजा अब वक्त आ गया है कि जितना पानी हम जमीन से लेते हैं उतना ही पानी किसी ना किसी शकल में जमीन पर लौटा दिया जाए ये बारिश के पानी की मदद से मुम्किन है ये हमारे जिम्मेदारी है कि पानी का एक गत्रा साय ना होने दे और हर गत्रा इस्तामाल करे पानी किसी शकल में जमीन पर लौटा जाए